hii friends, आप देख रहे हैं VS Astrology. मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं VS Astrology में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साप्ताहिक राशिफल के बारे में, weekly horoscope के बारे में, जो कि 19 जून से 25 जून तक का होगा। दोस्तों, राशिफल जानने से पहले एक बात का विशेष ध्यान रखें, वो ये कि मैं अपने हर राशिफल के जो वीडियो होते हैं उसमें बताता हूं कि राशिफल बेहद सामान्य स्तर पर होते हैं, सार्वजनिक स्तर पर होते हैं, क्योंकि ये ग्रहों के गोचर पर आधारित होते हैं। तो हो सकता है कि जो मैं प्रेडिक्शन बता रहा हूँ वो पर्सनली आपके ऊपर सटीक न निकल के आ पाए। इसका कारण ये होता है कि ये सामान्य स्तर पर होते हैं, ग्रहों के गोचर पर आधारित होते हैं और ये राशियों पर आधारित होते हैं। तो पर्सनली आपके लिए यदि आपको एक एग्जैक्ट प्रेडिक्शन चाहिए तो उसके लिए आपको अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना पड़ेगा। आपको ये देखना होगा कि आपके जन्म के समय ग्रह किस जगह मौजूद थे, उनका नक्षत्र क्या था, किस ग्रह की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा आपको चल रही है। साथ ही साथ जो गोचर इस समय हो रहे हैं, जो कि मैं यहाँ पर बता दे रहा हूँ, वो किस तरह आपके लिए काम कर रहे हैं। तो ओवरऑल इन सब चीज़ों का जब विश्लेषण होता है तब जाकर के एग्जैक्टली आपके बारे में एक सटीक बात निकल के आ पाती है। लेकिन राशिफल जानना इसलिए बेहद ज़रूरी हो जाता है ताकि आपको कम से कम यह पता चल जाए कि इस समय, इस वीक जो ग्रहों के गोचर हैं वो आपके लिए अच्छे हैं या बुरे हैं। अच्छे हैं तो किस क्षेत्र में अच्छे हैं, बुरे हैं तो किस क्षेत्र में बुरे हैं। इसलिए राशिफल जानना जरूरी हो जाता है। लेकिन एग्जैक्टली आपको खुद के बारे में पर्सनली खुद का प्रेडिक्शन जानना है तो आपको अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना जरूरी हो जाता है। चलिए दोस्तों, अब हम अपने राशिफल की शुरुआत करते हैं और mesh राशि से लेकर meen राशि तक का सारा जो इस सप्ताह का राशिफल है उस बारे में हम बात करते हैं। चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं mesh राशि से। दोस्तों, mesh राशि की यदि बात करें तो आपकी नौकरी में सफलताओं के योग आपके बनते नजर आ रहे हैं इस वीक। यदि आप प्रमोशन चाहते हैं तो बिल्कुल आपकी सफलताओं के योग यहाँ पर बनते नजर आ रहे हैं, आपको बिल्कुल प्रमोशन मिल जाएगा। यदि आप व्यवसाय में हैं तो भी आपके लिए यहाँ पर सफलताओं के योग बनते नजर आ रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि आपको कार्य के दबाव, टेंशन महसूस हो, लेकिन सफलताओं के योग जरूर हैं यहाँ पर। आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, बहुत बड़ी चढ़ी रहेगी। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आपकी पारिवारिक स्थिति की बात करें तो आपकी पारिवारिक स्थिति बहुत शानदार रहने वाली है, बहुत अच्छी रहने वाली है। इसी के साथ साथ दोस्तों, यदि आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि स्वास्थ्य हो सकता है कि थोड़ा सा उतार चढ़ाव में बना हुआ रहे।
यदि आप स्टूडेंट हैं, यदि आप छात्र हैं तो भी यहाँ पर समय आपके लिए बहुत अच्छा है। मन लगाकर मेहनत कीजिए, मन लगाकर पढ़ाई कीजिए, आप बिल्कुल सफल होंगे। साथ ही साथ यदि आपके प्रेम प्रसंगों की बात करें तो प्रेम प्रसंगों के लिए यहाँ पर कुछ टेंशन का माहौल जरूर नजर आ रहा है, तो थोड़ा सा फूक फूक कर चलें। और यदि आप कोई महत्वपूर्ण कदम उठाना चाह रहे हैं अपने प्रेम प्रसंगों को लेकर तो थोड़ा सा रुक जाएं, अच्छे समय आने की प्रतीक्षा करें। दोस्तों vrashabh राशि की यदि बात करें तो vrashabh राशि के लिए भी यहाँ पर आपके टेंशन के योग बनते नजर आ रहे हैं। कुछ ना कुछ कार्य का दबाव आपका जरूर नौकरी और व्यवसाय में आपका हो सकता है, लेकिन ऐसी कोई बुरी संभावना नहीं है, लेकिन बस कार्य का दबाव, थोड़ा सा प्रेशर आपको जरूर महसूस होगा। यदि आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। साथ ही साथ यदि आपकी पारिवारिक स्थिति की बात करें तो वो भी बहुत अच्छी रहेगी, बहुत शानदार रहेगी। यदि आप स्टूडेंट या छात्र हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है। और यदि आपके स्वास्थ्य की बात करें तो आपका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा रहने वाला है, बड़ा चढ़ा रहने वाला है। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपके प्रेम प्रसंगों की बात करें, यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है। प्रेशर जरूर आपको महसूस होगा, लेकिन सफलताओं के योग बनते नजर यहाँ पर आ रहे हैं। दोस्तों vrashabh राशि के बाद यदि mithun राशि की बात करें तो mithun राशि के लिए शुभ समाचार के योग इस वीक बनते नजर आ रहे हैं। आपके परिवार में किसी न किसी तरह का आपको शुभ समाचार जरूर मिल सकता है, जैसे कि कोई विवाह को संपन्न हो जाए या फिर संतान प्राप्ति का कोई शुभ समाचार मिल जाए, तो कोई परिवार में शुभ समाचार के योग इस वीक बनते नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ यदि आपके नौकरी और व्यवसाय की बात करें तो नौकरी और व्यवसाय के लिए भी ये वीक जो है बहुत अच्छा नजर आ रहा है, बहुत बड़ा चढ़ा नजर आ रहा है। साथ ही साथ यदि आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी रहेगी, बहुत बड़ी चढ़ी रहेगी। दोस्तों यदि आप स्टूडेंट हैं, यदि आप छात्र हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है। मन लगाकर मेहनत कीजिए, मन लगाकर पढ़ाई कीजिए, आप बिल्कुल सफल होंगे। यदि आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना जरूरी है, क्योंकि स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव आपका हो सकता है। स्वास्थ्य के बाद दोस्तों यदि बात करें आपके प्रेम प्रसंगों की, तो प्रेम प्रसंगों को लेकर यहाँ पर आपको तनाव का माहौल जरूर बनता नजर आ रहा है, लेकिन असफलताओं के योग भी नहीं है, तो आपको तनाव जरूर यहाँ पर महसूस होगा। दोस्तों mithun राशि के बाद यदि kark राशि की बात करें तो kark राशि के लिए भी लाभ के योग बने हुए हैं। किसी न किसी तरह का लाभ आपको हो सकता है आपके नौकरी और व्यवसाय में, परिवार में भी किसी न किसी तरह का लाभ आपको हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो आर्थिक स्थिति भी बहुत अच्छी रहेगी। नौकरी व्यवसाय तो जैसे मैंने बताया कि बहुत अच्छा रहने वाला है, पारिवारिक स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है, स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा रहने वाला है। यदि आप स्टूडेंट या छात्र हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा जाने वाला है, बिल्कुल सफलताओं के योग बने हुए हैं स्टूडेंट के लिए। और साथ ही साथ यदि आपके प्रेम प्रसंग की बात करें तो यहाँ पर भी सफलताओं के योग बने हैं, तो मतलब ओवरऑल आपके लिए बहुत अच्छा ये समय जाने वाला है।
दोस्तों, kark राशि के बाद यदि singh राशि की बात करें तो आपकी जो आर्थिक स्थिति है यहाँ पर खर्चों के योग बनते नजर आ रहे हैं। हालांकि कोई बुरी संभावना नहीं है, लेकिन बस खर्चों के योग बनते नजर आ रहे हैं। तो मेरी आपको एडवाइस ये है कि खर्चों पर, व्यर्थ के फिजूल के खर्चों पर थोड़ी सी लगाम लगाएं। साथ ही साथ नौकरी और व्यवसाय की बात करें तो नौकरी में आपको हालांकि सफलताओं के योग जरूर हैं, लेकिन प्रेशर भी आपको महसूस होगा। इसी तरह व्यवसाय में भी है कि आपको सफलताएं ज़रूर महसूस होंगी, सफलताएं ज़रूर आपकी होंगी, लेकिन प्रेशर भी ज़रूर महसूस होगा। तो इस तरह का आपका माहौल नौकरी और व्यवसाय में आपका रहेगा। पारिवारिक स्थिति की बात करें तो पारिवारिक स्थिति बहुत अच्छी जाने वाली है, बहुत शानदार जाने वाली है। यदि आपके स्वास्थ्य की बात करें तो आपका स्वास्थ्य भी बहुत अच्छा रहने वाला है, बड़ा चढ़ा रहने वाला है। यदि आप स्टूडेंट हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है, सफलताओं के योग बने हुए हैं। और साथ ही साथ यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा जाने वाला है। बस आपको थोड़ा सा प्रेशर जरूर महसूस हो सकता है ओवरऑल, बाकी आपके लिए समय बहुत अच्छा जाने वाला है। दोस्तों, singh राशि के बाद यदि kanya राशि की बात करें तो आपकी सफलताओं के योग यहाँ पर बनते नजर आ रहे हैं। यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में भी आपकी सफलताएं हैं, व्यवसाय करते हैं तो वहां पर भी आपकी सफलताएं हैं, आर्थिक स्थिति में भी सफलता है, बिल्कुल आप धन जोड़ पाएंगे और ज़्यादा ऐसे खर्चों के यहाँ योग यहाँ पर बनते नजर नहीं आ रहे हैं। यदि आपकी पारिवारिक स्थिति की बात करें तो यहाँ पर भी बहुत अच्छा एक आपके लिए वीक जाने वाला है और स्वास्थ्य भी आपका बहुत शानदार रहने वाला है। यदि आप स्टूडेंट या छात्र हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा जाने वाला है और साथ ही साथ यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा जाने वाला है। तो ओवरऑल आपके लिए जो वीक है बहुत शानदार जाने वाला है। दोस्तों, kanya राशि के बाद यदि tula राशि की बात करें तो आपके घर में शुभ प्रसंग के योग बने हुए हैं। आपके परिवार में कुछ ना कुछ शुभ प्रसंग के योग बने हुए हैं, यानी पारिवारिक स्थिति बहुत खुशनुमा बीतेगी इस वीक। साथ ही साथ दोस्तों, यदि आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो आपको धन लाभ के योग बने हुए हैं। तो खर्चों के योग कम है, धन लाभ के योग ज़्यादा है, यानी आर्थिक स्थिति बहुत आपकी अच्छी रहने वाली है। नौकरी और व्यवसाय भी आपके लिए जो ये जो समय है, ये जो वीक है वो बहुत अच्छा जाएगा, लेकिन प्रेशर, कार्य का दबाव आप पर ज़रूर महसूस आपको होगा। तो दोस्तों, यदि आप शिक्षा में हैं, यदि आप स्टूडेंट हैं तो भी आपके लिए समय अच्छा है। साथ ही साथ यदि आपके प्रेम प्रसंगों की बात करें तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है। तो ओवरऑल आपके लिए समय बहुत अच्छा जाने वाला है। दोस्तों, tula राशि के बाद यदि vrashchik राशि की बात करें तो भी आपकी सफलताओं के योग यहाँ पर बनते नजर आ रहे हैं। यदि आप नौकरी करते हैं तो वहां पर आपकी पदोन्नति के योग बनते नजर आ रहे हैं, प्रमोशन के योग बनते नजर आ रहे हैं। यदि आप व्यवसाय करते हैं तो यहाँ पर भी आपके प्रमोशन के योग बनते नजर आ रहे हैं। तो ओवरऑल आपके नौकरी और व्यवसाय के लिए समय बहुत अच्छा है। यदि आपकी आर्थिक स्थिति की बात करें तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, बहुत शानदार रहेगी। यदि आपकी पारिवारिक स्थिति की बात करें तो पारिवारिक स्थिति के लिए भी समय बहुत अच्छा है, लेकिन स्वास्थ्य का आपको थोड़ा सा ध्यान रखना जरूरी है।
यदि आप स्टूडेंट या छात्र हैं तो भी यहाँ पर आपको मेहनत ज़्यादा करना होगी। हालांकि असफलताओं के योग नहीं है, सफलताओं के ही योग हैं, लेकिन मेहनत आप थोड़ी सी ज़्यादा करें। साथ ही साथ यदि आपके प्रेम प्रसंगों की बात करें तो प्रेम प्रसंग को लेकर भी यहाँ पर आपको कार्य का दबाव, आपको टेंशन ज़रूर महसूस हो सकता है। आप यदि आपका कोई एम है, आप कोई कार्य करना चाहते हैं, कोई महत्वपूर्ण कदम उठाना चाहते हैं अपने प्रेम प्रसंगों को लेकर, तो यहाँ पर आपको टेंशन ज़रूर महसूस होगा, प्रेशर ज़रूर महसूस होगा, लेकिन असफलताएं नहीं है। दोस्तों vrashchik राशि के बाद यदि dhanu राशि की बात करें तो आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहेगी, बिल्कुल बड़ी चढ़ी रहेगी। नौकरी और व्यवसाय की बात करें तो नौकरी और व्यवसाय के लिए भी समय बहुत अच्छा रहने वाला है। साथ ही साथ यदि आपकी पारिवारिक स्थिति की बात करें तो पारिवारिक स्थिति में भी कोई ना कोई शुभ प्रसंग के योग बनते नजर आ रहे हैं। ओवरऑल मतलब कहने का मतलब ये कि पारिवारिक स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है। दोस्तों साथ ही साथ यदि आप स्टूडेंट हैं, यदि आप छात्र हैं तो आपके लिए समय बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस समय का बिल्कुल फ़ायदा उठाएं, आपकी सफलताओं के योग बिल्कुल यहाँ पर बनते नजर आ रहे हैं। यदि आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी सी चिंता का माहौल यहाँ पर ज़रूर बनता नजर आ रहा है, तो थोड़ा सा स्वास्थ्य का ज़रूर ध्यान रखें। साथ ही साथ यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं तो यहाँ पर भी चिंता का माहौल ज़रूर नजर आ रहा है, तो फूक फूक कर कदम रखें। दोस्तों dhanu राशि के बाद यदि makar राशि की बात करें तो आपके लिए भी नौकरी में सफलताओं के योग जरूर हैं। नौकरी में यदि आप पदोन्नति चाहते हैं, यदि स्थानांतरण या ट्रांसफर चाहते हैं तो बिल्कुल आपके इस वीक हो सकते हैं। तो और यदि आप व्यवसाय करते हैं तो व्यवसाय में भी सफलताओं के योग आपके बनते नजर आ रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा टेंशन जरूर रहेगा, लेकिन सफलताएं भी रहेंगी। आर्थिक स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी, बड़ी चढ़ी रहेगी, पारिवारिक स्थिति भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। साथ ही साथ यदि आप स्टूडेंट हैं, यदि आप छात्र हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है, सफलताओं के योग बनते नजर आ रहे हैं। स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखें और यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं तो वहां पर भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है, फूक फूक कर कदम रखने की जरूरत है, क्योंकि उतने अच्छा समय आपके लिए ये नहीं है। दोस्तों kumbh राशि की बात करें तो आपकी आर्थिक स्थिति में आपके अपव्यय के योग बनते नजर आ रहे हैं, आपके फिजूल खर्ची के योग बनते नजर आ रहे हैं। तो मेरी एडवाइस ये है कि थोड़ा सा फिजूल खर्ची पर लगाम लगाएं। नौकरी और व्यवसाय की बात करें तो नौकरी और व्यवसाय के लिए समय बहुत अच्छा है, लेकिन टेंशन जरूर रहेगा, लेकिन सफलताएं भी हैं। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपके पारिवारिक स्थिति की बात करें तो परिवार में भी कहीं ना कहीं चिंता का माहौल यहाँ पर नजर आ रहा है, टेंशन का माहौल नजर आ रहा है। हालांकि कोई बुरी संभावना नहीं है, बहुत ज़्यादा बुरी संभावना नहीं, लेकिन छोटी-मोटी टेंशन ज़रूर आपको इस वीक महसूस हो सकती है। आ, परिवार के बाद दोस्तों यदि आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य को लेकर के भी आपको कोई छोटी-मोटी चिंता ज़रूर महसूस हो सकती है और यदि आप स्टूडेंट या छात्र हैं तो भी आपको छोटी-मोटी चिंता ज़रूर महसूस हो सकती है, क्योंकि उतना अच्छा समय आपके लिए नहीं है, लेकिन फिर भी आप मेहनत करेंगे तो आपकी सफलता ज़रूर आपको हाथ लगेगी।
साथ ही साथ यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं तो भी आपके लिए समय उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, तो अच्छे समय आने की आप प्रतीक्षा करें। दोस्तों kumbh राशि के बाद यदि meen राशि की बात करें तो आपकी भी सफलताओं के योग बनते नजर आ रहे हैं। यदि आप नौकरी करते हैं, व्यवसाय करते हैं या फिर किसी भी तरह का आपका एम है, सामाजिक कार्य करता है, किसी भी तरह का आपका कोई एम है, कोई लक्ष्य है, तो बिल्कुल आपकी सफलताओं के योग बनते इस वीक नजर आ रहे हैं। आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है, बहुत शानदार रहने वाली है, पारिवारिक स्थिति बहुत अच्छी रहने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों यदि आपके स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य भी आपका बढ़ा चढ़ा रहने वाला है। और यदि आप शिक्षा में हैं, यदि आप स्टूडेंट हैं, यदि आप छात्र हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है, सफलता लिए हुए हैं। और यदि आप प्रेम प्रसंग में हैं तो भी आपके लिए समय बहुत अच्छा है, सफलताएं लिए हुए हैं। तो ओवरऑल आपके लिए जो समय है, ये जो वीक है, बहुत शानदार जाने वाला है। तो दोस्तों हमने ये बात की mesh राशि से लेकर meen राशि तक के सारे इस वीक के राशिफल की। दोस्तों मुझे विश्वास है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें। साथ ही साथ दोस्तों एक आपके फायदे की बात बता दूं कि यदि आप एस्ट्रोलॉजी ज्योतिष सीखना चाहते हैं, यदि आप अपनी कुंडली खुद पढ़ना चाहते हैं बिना किसी की मदद के, तो इस चैनल की playlist astrology lesson in Hindi में जाए, वहां पर हम समय समय पर step by step videos upload करते रहते हैं, जहां जाकर आप एस्ट्रोलॉजी ज्योतिष सीख सकते हैं। दोस्तों यदि आप रेगुलर अपने राशिफल भी जानना चाहते हैं तो भी प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों एक और आपके बात बता दूं कि कई मेरे सम्माननीय दर्शक मुझे मेल करते हैं, वो चाहते हैं कि मैं उनकी कुंडली का एनालिसिस करूं। तो यदि आप भी चाहते हैं कि मैं आपकी कुंडली का एनालिसिस करूं तो यहाँ पर स्क्रीन में नीचे मैंने अपना नंबर दिया है, आप मुझे कॉल कर सकते हैं और अपनी कुंडली का एनालिसिस मुझसे करवा सकते हैं। चलिए दोस्तों, आपने ये वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Bye bye.